मिडिल क्लास वालों की कुछ अच्छी आदते साबुन जब खत्म होने लगता है तो उसको नए साबुन के साथ चिपका देते हैं तूट पेस्ट ट्यूब को रोलर के आग़े खत्रे तक इस्तिमाल करते हैं घर में रखे सुनदर काच के बर्दन सिर्फ महमानों के लिए ही इस्तिमाल करते हैं दोने की कीमतों में बढ़ होती से परिशान होते हैं जब कि सोना खरीदना भी नहीं होता टीवी रिमोट के सeur बदलने के बजाए उसको मार मार कर इस्तिमाल करते हैं पुरानी टी-शर्ट को नई ड्रेज बना लेते हैं और जब उसके लायक भी नहीं रहती तो वो पोच्छा बन जाती है घर में खुश्बू के लिए रूम फ्रेशनन नहीं अगरबत्ती का इस्तिमाल करते हैं गीजर का बटन बन करके तब तक नहाते हैं जब तक नल से ठंडा पानी नहीं आ जाता हम मिडल क्लास वालों को बस यही फिक्र रहती है कि दूद उबल के बहन आ जाए इसलिए दूद की बने तक उस पर ध्यान क्रेंदित करते हैं खाने में अगर सब्रियां रोटी बच जाए तो यह सोचते हैं कि उसका दुबारा इस्तिमाल कैसे किया जाएगा चाहे कुछ भी हो लेकिन हम मिडल क्लास वाले दिल के अमीर होते हैं घर में जब भी कोई अच्छी चीज बनती है तो पडोसियों से मिल बैट कर खाते हैं और दुख की घड़ी में भी एक दूसरे के साथ निभाते हैं चाहे पडोसी किसी भी जाती या धर्म का हो आप भी अगर मिडल क्लास वालों की कोई आदत जानते हों तो हमारे साथ जरूर शेयर कीजिए